और दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 4 अप्रैल और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम पढ़ेंगे 4 अप्रैल के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमने देखिए मंथली करंट अफेयर में जनवरी 2021 का भी मंथली करंट अफेयर करा है और फरवरी 2021 का भी मंथली करंट अफेयर करा है। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो उसकी लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जाके देख सकते हो वो वीडियो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं 2 अप्रैल को हमने मनाया था विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया था 2 अप्रैल को, और आज है 4 अप्रैल और आज मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, ठीक है। और इसकी ये पहली बार कब मनाया गया था? तो 4 अप्रैल 2006 को पहली बार मनाया गया था। और बात करें 2018 की थीम क्या थी इसकी, तो ये थी advancing protection peace and development. 2019 की थी United Nation promotes S D C, इसके फुल फॉर्म होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। देखिए यूएन के द्वारा 2015 में 17 सस्टेनेबल गोल्स निर्धारित किए गए थे, ठीक है। कब तक? 15 साल के लिए। तो 15 साल के लिए इनको 17 सस्टेनेबल गोल्स अचीव करना है। इसमें ना तो poverty, no poverty, zero hunger, ठीक है, गरीबी हटाना है, कोई भूखा नहीं रहेगा, और गुड हेल्थ एंड वेलबींग। तो ऐसे कितने गोल है? 17 गोल है। तो 2030 तक की इसको अचीव करना है, ठीक है। तो यू यूएन ने ये लक्ष्य निर्धारित रखे हैं। तो sustainable goals, safe ground safe home, और 2020 की थीम थी टुगेदर फॉर माइन एक्शन, और 2021 की थीम क्या थी? परसवेरेंस पार्टनरशिप एंड प्रोग्रेस। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम कल के करंट अफेयर कर लेते हैं, पहले उसका रिवीजन कर लेते हैं। तो रेरा के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं अभी? एपी श्रीवास्तव बनाए गए हैं, और ये सुरेंद्र सिंह राजपूत हो गए सदस्य। और बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन देखा था हमने, हाल ही में किस विश्वविद्यालय ने मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद के साथ छात्रों को शोध कार्य में मदद करने के लिए एक एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है? तो ये है वेटनरी विश्वविद्यालय जबलपुर। तो याद रखिएगा, ठीक है, वेटनरी विश्वविद्यालय जबलपुर। फिर इसके बाद हमने क्वेश्चन देखा था, दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार अंतर्गत सामान्य श्रेणी हेतु नेशनल पंचायत अवार्ड 2021 के लिए मध्य प्रदेश के किस जिला पंचायत को चयनित किया गया है? तो मध्य प्रदेश के एक तो बैतूल जिला पंचायत को और एक सागर जिला पंचायत, ये दोनों को चयनित किया गया है। देखिए जो नेशनल पंचायत अवार्ड 2021 है, इसमें हमारे मध्य प्रदेश को कितने अवार्ड मिले हैं? तो 15 अवार्ड मिले हैं। दो मिले हैं जिला पंचायत में और दो मिले हैं जनपद पंचायत के लिए और 11 मिले हैं ग्राम पंचायत के लिए, ठीक है। तो जो दो जिला पंचायत के लिए मिले हैं वो बैतूल और सागर है, और जो दो जनपद पंचायत के मिले हैं वो कौन-कौन से हैं? एक तो रतलाम जिले का जावरा जनपद पंचायत है और एक सीहोर जिले की सीहोर जनपद पंचायत है और 11 ग्राम पंचायत को मिला है। और जो पहला अवार्ड ये जो जिला पंचायत को मिलता है, इसमें इसको 50 लाख रुपए की राशि दी जाती है और जो जनपद पंचायत को मिलता है इसको 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। तो इतनी चीज़ याद रखिएगा। वैक्सीनेशन महोत्सव 2 से 4 अप्रैल तक कहाँ मनाया गया? तो ये इंदौर में मनाया गया। देश की पहली केबल कार किस शहर में चलेगी? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की आर्थिक एवं औद्योगिक राजधानी इंदौर में चलेगी। और देखिए इसके लिए अभी 500 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है और ये इसके लिए अभी 4 रूट निर्धारित किए गए हैं, ठीक है। और अभी स्टार्ट में इसको 9 से 10 किलोमीटर की दूरी में चलाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, देश का पहला विद्युतीकृत रेलवे जोन कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है W C R, west central railway, ठीक है, पश्चिम मध्य रेलवे बन गया है देश का पहला विद्युतीकृत रेलवे जोन। यानी देखिए अब यहाँ पर ना डीजल के इंजन चलेंगे ना कोयले से इंजन चलेंगे, जितने भी इंजन अब चलेंगे वो बिजली से चलेंगे। और बात करें डब्ल्यू सी आर की, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? ये जबलपुर में इसका मुख्यालय है। और ये कब स्थापित किया गया था? तो 2003 में स्थापित किया गया था, ठीक है। और इसमें कितने डिवीज़न हैं, बात करें इसमें कितने डिवीज़न है, तो इसमें 3 डिवीज़न है, एक तो जबलपुर, एक भोपाल और एक है कोटा। और कोटा कहाँ पर है? तो कोटा है राजस्थान में। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर है? तो हमारा प्यारा मध्य प्रदेश है प्रथम स्थान पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम ये है क्या? तो दोस्तों ये जो स्कीम है ना, इसकी शुरुआत की गई थी 2020 से इसकी शुरुआत की गई थी। आपने देखा होगा कि जब हमारे देश में कोरोना के कारण लॉकडाउन लगा था तो उसके कुछ ही दिन बाद वित्त मंत्री ने 20 लाख करोड़ रुपए का जो रा-, राहत पैकेज है वो अनाउंस किया था। तो जो 20 लाख करोड़ में से 1 लाख करोड़ रुपए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम के लिए अनाउंस किया गया है। तो इस स्कीम में होगा क्या, किसानों को दिए जाएंगे 2 करोड़ रुपए का लोन दिया जाएगा इसमें, ठीक है। अच्छा, यहाँ बात आती है कि ये किस प्रोजेक्ट के लिए मिलेगा ये फंड। तो देखिए ये फंड जो मिलेगा cold storage, processing units, warehouse, packaging unit वगैरह के अभाव को देखते हुए इस फंड की शुरुआत की गई। और इस फंड के तहत किसान भाइयों के लिए 1 लाख करोड़ रुपए तक के ऋण की व्यवस्था की गई। और इस योजना के तहत अलग-अलग प्रोजेक्ट के हिसाब से मध्यम अवधि यानी मीडियम और लंबी अवधि यानी लॉन्ग टर्म और की फाइनेंस सुविधा यानी कि कर्ज मुहैया कराया जाएगा इसके अंतर्गत। और देखिए इसके अंतर्गत कृषि से जुड़े जो भी उद्यमी आएंगे, एफ पी ओ आएंगे, स्टार्टअप, स्व सहायता समूह जो भी आएंगे, तो उनको दिया जाएगा 2 करोड़ की सीमा तक की ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। और इस योजना में मध्य प्रदेश है पूरे देश में प्रथम स्थान पर।
आपने देखिए इस टाइप के देखे होंगे, ठीक है, जो भी हमारे पशु रहते हैं उनमें इनके कान में ये इस टाइप से आधार कार्ड जैसा लगा रहता है, 12 नंबर का रहता है ये भी। तो गौ भैंस वंशी पशु को यूनिक आईडी देने के मामले में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर है? तो मध्य प्रदेश है प्रथम स्थान पर। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए। और देखिए प्रदेश में अब तक 2 करोड़ 45 लाख गौ भैंस वंशी पशुओं की टैगिंग की जा चुकी है और इस योजना में मध्य प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर है। तो दोस्तों भारतीय किसान संघ ने किसान मित्र सम्मान से किसे सम्मानित किया है? ये किया है हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. और देखिए यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान जी ने क्या कहा कि भारतीय किसान संघ ने आज किसान मित्र सम्मान दिया, जिसके लिए संघ का आभारी हूँ और किसान संघ से मिले इस सम्मान का सदैव सदैव मान रखूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले के वरिष्ठ समाजसेवी हरिनारायण सक्सेना जी का निधन हो गया है? तो ये किस जिले के हैं? तो ये है रायसेन डिस्ट्रिक्ट के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. और देखिए इनका 88 वर्ष की आयु में निधन हो चुका है, कहाँ पर? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान 2020 कार्यक्रम का आयोजन कब किया जाएगा? देखिए वैसे तो इसका आयोजन होना था कब? ये होना था 5 सितंबर के दिन। क्यों? क्योंकि उस दिन शिक्षक दिवस मनाया जाता है। लेकिन हुआ क्या था कि जिन 25 शिक्षकों को ये सम्मान देना था उसमें से अदर शिक्षकों ने इसमें से 2 शिक्षकों का विरोध कर दिया, ठीक है। तो फिर उसके लिए एक समिति बिठाई गई उसकी जांच के लिए, तो वहाँ पर वो सम्मान फिर किसी को नहीं दिया गया था। तो वही जो सम्मान है 2020 का अब दिया जाएगा। ये कब दिया जाएगा? 6 अप्रैल को दिया जाएगा। तो याद रखिएगा कब दिया जाएगा? 6 अप्रैल को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. और देखिए इसी दिन जो राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान 2020 से सम्मानित शिक्षक संजय कुमार जैन, ये कहाँ से है? ये शासकीय प्राथमिक शाला डूंडा जिला टीकमगढ़ से है। और दूसरे मोहम्मद शाहिद अंसारी, ये कहाँ से है? ये शासकीय हायर सेकेंडरी विद्यालय सिरसा डोह से है। और कौन से जिला? छिंदवाड़ा से। तो इनको भी इस दिन सम्मानित किया जाएगा, जो राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान है ना 2020 उससे। और बाकी जो 23 शिक्षक है उनको राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान से नवाजा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले के शहीद दीपक सिंह को वीर चक्र से सम्मानित किया गया है? तो देखिए इनको वीर चक्र से तो 26 जनवरी 2021 को ही सम्मानित सम्मान दे दिया था। तो अभी जो ब्रिगेडियर डीजे शर्मा है ये इन्हें सम्मान देने गए हैं। देखिए जो शहीद दीपक सिंह जी थे ये गलवान घाटी में युद्ध हुआ था, झड़प हुई थी चीन और भारत की, तो उसमें ये शहीद हो गए थे। और इनकी जो शादी है 6 महीने पहले ही हुई थी। तो ये किस डिस्ट्रिक्ट के है? ये रीवा डिस्ट्रिक्ट के है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question है हमारा, देश की दूसरी अत्याधुनिक सेक्स सॉर्टेड सीमन उत्पादन प्रयोगशाला किस शहर में बनेगी? तो ये बनेगी हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B A, sorry इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भोपाल में बनेगी। अच्छा, आप यहाँ सोच रहे होंगे कि देश की ये दूसरी है तो देश की पहली कहाँ पर है? तो दोस्तों देश की पहली है कहाँ पर?
उत्तराखंड के ऋषिकेश में है, ठीक है। देश की पहली प्रयोगशाला कहाँ पर है? ये उत्तराखंड के ऋषिकेश में है। दोस्तों ये जो सेक्स सॉर्टेड सीमन उत्पादन प्रयोगशाला है ना, तो इसके इस्तेमाल से जो 90 प्रतिशत बच्चियाँ पैदा होती है, ठीक है, कितने प्रतिशत? 90 प्रतिशत। देखिए यहाँ बात करें हम विश्व में दूध दूध उत्पादन में हमारा देश फर्स्ट स्थान पे है, ठीक है। लेकिन अगर हम यही बात करें प्रति पशु दूध उत्पादन में तो हम काफ़ी पिछड़े हुए हैं। दोस्तों अगर हम एवरेज देखें कि हमारे देश में जो प्रति दूध उत्पादन पशु है तो वो कितने लीटर का है? मात्र तीन लीटर का है। और वहीं ऑस्ट्रेलिया में देखिए तो ये सो, सोलह लीटर का है, ठीक है। और यहीं पर हम अगर इसराइल की बात करें तो वहाँ पर छत्तीस लीटर का है। तो देखिए हम कितने पिछड़े वाले हैं प्रति पशु दूध उत्पादन में। तो देखिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में सैंतालीस करोड़ पचास लाख रुपए की लागत से स्थापित देश की दूसरी अत्याधुनिक सीमन उत्पादन प्रयोगशाला का डिजिटल लोकार्पण किया। और फिर इसके बाद 260 करोड़ की लागत से बनी नौ सौ पचासी समुदाय गौशालाओं का लोकार्पण भी किया मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। और 50 करोड़ से बनने जा रही 145 सामुदायिक गौशाला का शिलान्यास भी किया। और 13 करोड़ 50 लाख की लागत से बने अठारह सौ इक्यावीस हितग्राही मूलक पशु आश्रयों का लोकार्पण भी किया। फिर उसके बाद बाईस करोड़ की लागत से बनने जा रहे छब्बीस सौ बत्तीस पशु आश्रयों का शिलान्यास भी करा हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। फिर उसके बाद पशु आश्रयों, सामुदायिक गौशाला एवं चारागाह विकास के लिए तीन सौ चौरासी करोड़ के 8,310 कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। और ये किसके अंतर्गत आता है, किस मिशन के अंतर्गत आता है? तो ये आता है मिशन अर्थ के अंतर्गत आता है। और इसके बाद 33 विद्युत उपकेंद्रों का लोकार्पण और चार उपकेंद्रों का भूमि पूजन किया इन्होंने और इनकी कुल लागत 1530 करोड़ रुपए है। और देखिए यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को पशुपालन मंत्री श्री प्रेम सिंह पटेल द्वारा गोबर के गोबर से शिल्पी से बने मूर्ति तथा गोबर शिल्प से बनी पुस्तक काऊ अवर अल्टीमेट सेवियर भेंट की गई। ठीक है, cow our ultimate saviour. Next question है, देश का सबसे बड़ा हीरा भंडार किस जिले में मिला है? तो ये मिला है छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में मिला है और इस जंगल में है, देखिए देश का सबसे बड़ा हीरा भंडार है इस जंगल में, छतरपुर के जंगल में। और अभी तक देश का सबसे बड़ा हीरा भंडार की बात करें तो ये पन्ना पन्ना डिस्ट्रिक्ट में है और यहाँ जमीन में कुल बाईस लाख कैरेट के हीरा है और इनमें से तेरह लाख कैरेट हीरे निकाल चुके हैं और नौ लाख अभी कैरेट बाकी है। और बात करें जो छतरपुर का जिले के बक्सवाहा के जंगल में करीब three point four two crore carat हीरे दबे होने का अनुमान है। तो बहुत मात्रा में हीरा है यहाँ पर। और देश का सबसे क्वेश्चन था हमारा, मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी के खिलाड़ी ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो देखिए सभी लोगों ने इसका बहुत अच्छा आंसर किया था और जो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर है, इनका संबंध है मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट से। और ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ये मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी के खिलाड़ी है और मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है? ये भोपाल में है। तो इतनी चीज़ याद रखिएगा। और जो ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर है, इनको एकलव्य पुरस्कार भी मिल चुका है 2019 का, ठीक है। और ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने अभी जो I S S F world cup हुआ था दिल्ली में, उसमें तीन पदक जीते थे। कौन कौन से? एक तो गोल्ड मेडल जीता था, एक सिल्वर मेडल जीता था और एक ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो तीनों मेडल जीते थे ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने। और दोस्तों आपके लिए आज का क्वेश्चन है, देश का पहला डायमंड म्यूजियम किस जिले में बनने वाला है? तो ये आपका क्वेश्चन है आज के लिए और इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। चार ऑप्शन दिए आपको, टीकमगढ़, छतरपुर, निवाड़ी या पन्ना। दोस्तों ये हमारा Telegram Channel और ये हमारा Instagram Channel, दोनों की लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you for watching this video.